भारतीय चुनाव आयोग ने मंगलवार को अजीत पवार गुट को असली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी ठहराया है, जिससे एनसीपी संस्थापक शरद पवार को बड़ा झटका लगा है, जिसको लेकर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा शरद पवार के आवास पहुंचे, जहां उन्होंने सांसद सुप्रिया सुले से मुलाकात की। ईसीआई ने अपने नए राजनीतिक गठन के लिए एक नाम का दावा करने और आज दोपहर तीन बजे तक आयोग को तीन प्राथमिकताएं प्रदान करने का एक बार का विकल्प प्रदान किया है। चुनाव आयोग ने जहां अजीत पवार की पार्टी को असली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी माना है, वहीं शरद पवार ने अपनी पार्टी का 24 साल पुराना चुनाव चिन्ह भी खो दिया है। चुनाव आयोग ने फैसले के बाद अब शरद पवार गुट की मुश्किलें बढ़ गई हैं। पैच चुनाव आयोग के फैसले के बाद अब शरद पवार की मुश्किलें बढ़ गई हैं, जिसको लेकर बुधवार सुबह हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा उनके आवास पर मिलने पहुंचे।